मित्रों, जय माता दी। मित्रों, साल 2024 के महीने में आप लोगों के जीवन में ये तीन घटनाएं हर हाल में होकर रहेंगी। जी हाँ मित्रों, साल 2024 एक ऐसा साल है जो आप लोगों के जीवन में तीन घटनाएं करवाने वाला है और यह आपके जीवन में होने ही वाला है। ज्योतिष शास्त्र की माने तो यह तीन ऐसी घटनाएं होंगी जिससे कि आप अपने जीवन में जितनी भी सुख समृद्धि पाना चाहते हैं उन सभी को प्राप्त करके अपनी सभी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। आपको बताएंगे ये तीन घटनाओं के बारे में और ये तीन ऐसी कौन सी घटना है जिसे सिर्फ और सिर्फ आपको ही देखना, सुनना और समझना चाहिए और अकेले देखना चाहिए, तथा यह साल 2024 के किस महीने में होने वाला है और साल 2024 में ये तीन घटनाएं आप लोगों के जीवन की और जिंदगी की रूपरेखा में बहुत बड़ा परिवर्तन करने वाला है। ये तीन ऐसी कौन सी घटना है जो आपके जीवन में काया पलट करने वाला है, मित्रों आपको बताएंगे और आपको समझाना होगा, सुनना होगा। मित्रों, अगर आप अकेले हैं तभी इस वीडियो को देखें, सुनें, समझें। मित्रों, साल 2024 आप लोगों के जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन करने वाला है। आ, यह आप लोगों के जीवन में जितने भी समस्याएं हैं, जितने भी कष्ट और जितने भी दुख दरिद्राएं हैं, उन सबों से आपको छुटकारा दिलवाएगा। मित्रों, अगर आप अकेले हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, अन्यथा आप इस वीडियो को यहीं पे स्किप कर सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली जानकारी आपके जीवन से जुड़े उन तमाम रहस्यों के बारे में है जिसको सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना चाहिए। तो मित्रों, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। चलिए आपको बताते हैं सारी जानकारी। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, साल 2024 के शुरुआत में ही आपको आर्थिक लाभ मिलेंगे और घर परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा। आप अपने निवास स्थान को बदलने का विचार बना सकते हैं। आपके मन में ऐसे विचार आएंगे जिनसे कि आप अपने निवास स्थान को बदल सकते हैं, परिवार के लोगों या मित्रों के साथ निवेश कर सकते हैं। आपकी मनचाही इच्छा पूरी होने के योग बन रहा है। आप कोई जमीन या मकान खरीदने का विचार बना सकते हैं। धन संबंधी मामलों में आपको बहुत ज़्यादा धन लाभ मिलने वाला है। सभी परिवर्तन आपके लिए अनुकूल रहेंगे, आपके लिए नई खुशियों को लाएंगे। आपको आर्थिक लाभ के नए नए अवसर भी प्राप्त होंगे। निजी जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान होने वाला है।
आप परिवार के सदस्यों के साथ हंसी खुशी से समय व्यतीत करेंगे। आपका व्यवहार अच्छा रहेगा, जिससे आपको लाभ मिलेंगे और जीवन में सभी प्रकार के दुखों का नाश होगा। इसके साथ साथ आपकी वित्तीय स्थितियां और भी काफ़ी अच्छी रहने वाली हैं। संतान की ओर से आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगी। आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने गुस्से वाली प्रवृत्ति को शांत बनाए रखें, क्योंकि गुस्से में आप काफ़ी हद तक बहुत तो कुछ ऐसा कर जाते हैं, ऐसा करते हैं जिनसे, जिनके बाद आपको बाद में पछताना पड़ता है। आपको बताना चाहेंगे कि साल 2024 में आपको खूब सारी खुशियों और ज़्यादा से ज़्यादा संपत्ति मिल सकती है। आप अपने संपत्ति में, व्यापार में तथा कार्य क्षेत्र में बढ़ोतरी कर सकते हैं। बिजनेस में आपकी वृद्धि होगी और रुके हुए धन भी आपके ज़रूर मिलने वाले हैं। आपके रिश्तेदारों का पूरा सहयोग भी प्राप्त होने वाला है। आपको खुशियां मिलने वाली हैं। आय के मजबूत साधन भी आपको मिलने वाले हैं। वहीं मित्रों, साल 2024 में ही माता लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश करने वाली हैं, जिस जिनसे कि आपके पास धन की कोई कमी नहीं होगी। जिन्हें आप काफ़ी ज़्यादा, उन्हें आपको धन की दौलत की सौगात मिलने वाली है। तथा आपके जीवन में जिस भी प्रकार की समस्याएं, चाहे आप आर्थिक स्थितियों से गुजर रहे हैं या फिर आप किसी ऐसी परिस्थितियों में हैं जिससे निकलना थोड़ा सा मुश्किल है, उन सबों से आपको छुटकारा मिलेगा। भगवान कुबेर देव की कृपा से आपको खूब पैसा, सच्चा प्यार मिलेगा। आप अपने सभी कार्य समय से पूरा करेंगे। मित्रों, आप लोगों को कुछ नए अनुभव मिलने के योग बन रहे हैं। आप अपने कार्यस्थल पर दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल करते हुए सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित करेंगे। आपकी पुरानी योजनाएं इस समय बहुत ज़्यादा समय से पूरी होंगी। पुरानी योजनाएं भी आपको असर करती हुई दिखेंगी। तरक्की के कई नए रास्ते भी खुलने के योग बन रहे हैं। आपको बताना चाहेंगे कि आगे जो जानकारियां दी जा रही हैं उसे सिर्फ और सिर्फ एकांत में अकेले होकर और अपने दिमाग को स्थिर करके सुनिएगा, समझिएगा और बताई गई जानकारियों को अपने अंदर इम्प्लीमेंट करने की कोशिश जरूर करें तथा दूसरों के साथ इसे बिल्कुल भी शेयर ना करें। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप किसी काम से जीवन साथी की सलाह ले सकते हैं और आप अपने गुप्त रूप से रखे हुए वेतन का, रखे हुए धन का इस समय प्रकट कर सकते हैं। आपको बताना चाहेंगे कि भगवान कुबेर देव की सबसे बड़ी कृपा आप लोगों के ऊपर होने वाली है और भगवान कुबेर देव की कृपा रहने के कारण आप लोगों को आपके जीवन में बहुत बड़ा चमत्कार दिखाई देगा और आप जीवन में कुछ नया करने वाले हैं। जो लोग लव रिलेशनशिप में थे उन लोगों का किसी कारण से रिश्ता टूटा हुआ है तो आपको जल्दी ही अपना खोया हुआ प्यार मिलने वाला है। आपके रुके हुए कार्य सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। जो लोग बेरोजगार हैं उन्हें रोजगार से जुड़ने का अवसर प्राप्त होगा। आर्थिक मामले मिलने के योग बन रहे हैं, आर्थिक मुनाफे मिलने के योग बन रहे हैं। जमीन जायदाद से संबंधित मामलों में आपको कोई बड़ी सफलता हासिल होगी। धन कमाई की नई योजनाएं सफल होंगी। जीवन साथी की सलाह फायदेमंद साबित होंगे। बच्चों की तरक्की से आपका मन प्रसन्न रहेगा। अधूरी इच्छाओं से आप आसानी से अधूरी इच्छाओं को आसानी से पूरा कर सकते हैं। आप हर क्षेत्र में किस्मत का सहयोग प्राप्त करने वाले हैं। साथ ही साथ आपको 2024 म-, ये आपके जीवन की सारी अधूरी मनोकामनाएं पूरी होंगी। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। अगर आप मन लगाकर प्रयास करेंगे तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखें। लव लाइफ से लेकर व्यापार, नौकरी में बड़ी सफलता हासिल होंगी। शनि देव महाराज की कृपा से आपके ऊपर शनिदेव महाराज की कृपा भी सबसे अधिक रहेगी, जिसकी बदौलत आप काफ़ी अच्छे तरक्की पा सकते हैं। आप लोगों के बीच जाने का मौका मिलेगा। भगवान शनिदेव आप लोगों पर मेहरबान हो रहे हैं और आपको इस वर्ष काफ़ी खुशियों की बरसात करने वाले हैं। आपको बताना चाहेंगे कि आपका सभी परेशानियां, सभी कष्ट सभी दूर होने लगेंगे और आप अपने करियर के महान ऊंचाई पर ले जाने में, करियर को महान ऊंचाई पर ले जाने में सफल रहोगे। मित्रों, आप लोगों को अपने करियर को महान ऊंचाई तक ले जाने के लिए कई अवसर ढूंढने का मौका भी मिलेगा। आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी होंगी। आप एक हर छोटा सा छोटा सपना को, इच्छा को सर्वोपरि कर सकोगे। सारा रुका हुआ काम आपका पूर्ण होगा। अगर आप सिंगल हैं तो आप अपने जीवन में प्रेम का प्रवेश कर सकते हैं। प्रेम में आपकी इच्छा बढ़ेगी। अपनों से छोटों का सम्मान करें। यदि आप किसी से बहुत ही ज़्यादा सच्चा प्यार करते हैं तो आपको अपना सच्चा प्यार पाने का मौका मिलने वाला है। मित्रों, वर्ष 2024 ये आपके जीवन में तमाम समस्याओं से, तमाम दुख तकलीफों से आपको छुटकारा दिलवाने वाला है। ज्योतिष शास्त्र की माने तो आप लोगों के जीवन में सभी समस्याओं से आपको छुटकारा मिलने वाला है। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आपको साल 2024 के शुरुआत में ही कई ऐसे परिवर्तन देखने को मिलेंगे जो कि आपको पूरा वर्ष धन देता रहेगा। आपके मन में कई विचार आएंगे, कई ऐसे परिवर्तन होंगे जो आपको धन लाभ की ओर ले जाने वाले हैं। मित्रों, रुका हुआ धन आपको मिलेगा, कार्यक्षेत्र में सफलता मिलेगी, आपके नई नौकरी में लगने वाली है। हो सकता है आप अपने पुराने मित्र से मुलाकात कर सकते हैं। आपके लिए यह वर्ष अनुकूल रहेगा। आप अपने उपलब्धियों पर गर्व महसूस करोगे। आपको कई बड़ी अनेक उपलब्धियां भी मिलने वाली हैं। मित्रों, आप अपनी जिम्मेदारी को बखूबी निभाओगे। माता-पिता का सहयोग मिलेगा। इस वर्ष आपकी शादी का योग बन रहा है और आपके क्रिएटिविटी फील्ड में मजबूती बनी रहेगी। आपका दिन उत्साह से भरा रहेगा। आपका सोचा हुआ काम पूरा होगा। बिजनेसमैन साझेदार के साथ कई बड़े योजनाओं को सफल कर सकते हैं। मित्रों, आगे की जानकारियाँ सारी की सारी रहस्यमयी और गुप्त रहेंगी, जिसे सिर्फ और सिर्फ आपको ही सुनना, समझना और जानना चाहिए। तो मित्रों, अगर आप अकेले हैं और एकांत में हैं तभी आगे की जानकारियों को देखें, सुनें और समझें, अन्यथा आप यहाँ पर इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। मित्रों, वो कहते हैं ना, सच्चा दोस्त ही सच्चा मित्र होता है। वहीं जो लोग आपके साथ मीठी मीठी बातें करते हैं, आप लोगों को पीछे छल करते हैं। मीठी मीठी बातों पर आप बिल्कुल भी भरोसा ना करें। आपको उन लोगों को पहचानना होगा जो आपके साथ रहकर, आपके परिवार में रहकर ही आपकी जड़ को कमज़ोर करने में लगे हुए हैं, आप लोगों के साथ छल कपट कर रहे हैं। उन लोगों से आपको सावधान रहने की ज़रूरत होगी। आप अपने जीवन को नई दिशा देंगे, परंतु कुछ ऐसे भी लोग हैं जो आपके साथ मीठी मीठी बातें करते हैं, परंतु पीठ पीछे आपकी बुराई करते हैं। और आपने अक्सर देखा होगा कि कई सारे लोग आपके अच्छे बड़े कार्य कार्य को भी बहुत नकारते हैं, या वह सोचते हैं कि आपने कुछ ऐसा कार्य ही नहीं किया जिससे कि आपकी प्रशंसा हो, क्योंकि आप समझते हैं कि वह अपने हैं, परंतु अपने ही आपके सबसे बड़े धोखेबाज दिखने वाले हैं। मित्रों, साल 2024 आप लोगों के जीवन में कई बड़ी योजनाओं को सफल करने के लिए आप परेशान रह सकते हैं। आप कई बड़ी योजनाओं को पूरा करने के लिए प्रयासरत रहेंगे। आपका स्वास्थ्य भी उत्तम रहेगा, परिवार का पूरा सपोर्ट मिलेगा और विचारों को आपका महत्व दिया जाएगा। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय माता।